Hi guys, welcome to creating wealth. तो sugar sector के कुछ stocks का मैंने अभी रिसेंटली जो है एनालिसिस किया था प्रीवियस वीक के अंदर कि ये stocks जो है आगे एक तेजी भर सकते हैं और इनके अंदर जो है तेजी आ सकती है। उनके अंदर जो है एक, एक तरफा तेजी जो है देखने को मिली है। कौन-कौन से stocks थे वो भी मैं आपको बताऊंगा। आगे किस तरीके से परफॉर्मेंस उनके अंदर और सुधरती हुई दिखेगी उसके ऊपर भी जो है बात करेंगे। पहले थोड़ा सा झलक देख लेते हैं उस वीडियो की, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने जो है वो वीडियो नहीं देखी होगी। बहुत अच्छी बात है, जिसने नहीं देखी है उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है और जिन्होंने देखी है उनके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। तो आप एक बार जो है उस वीडियो की थोड़ा सा एक बार झलक देखें कि क्या जो है मैंने उसमें बताया था, किस तरीके की जो है रिसर्च मैंने उसमें जो है बताई थी। हालांकि अभी जिस तरीके की जो वीडियोस मैं जो डाल रहा हूँ, जिस तरीके की रिसर्च जो है मेरी तरफ से जो है देखने को मिल रही है और जिस तरीके से मैं जो है रिसर्च करता हूँ, बहुत ही ज़्यादा डीपली रिसर्च जो है वो देखने को जो है मुझे तो मिल रही है। खासकर आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको किस तरीके से जो है ले रहे हैं और कितना जो है आप उस पर एक काम करने की जो है कोशिश कर रहे हैं, उसको जो है आप समझने की कोशिश कर रहे हैं और उस पे जो है आप एक तरीके से अपना एक्शन भी लेते हुए दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं। तो बेसिकली जो है ये वीडियो मैंने बनाई थी, triple unbeatable rocket stocks are ready to launch, do you have any. Ethanol blending जिस तरीके से काम जो चल रहा है बहुत तेजी से, ये वाली स्कीम, ये वाला जो एरिया है कहीं ना कहीं आगे बहुत ही ज्यादा तेजी पकड़ता हुआ नजर आएगा। उसकी सबसे ज्यादा बड़ी वजह यो है कि कहीं ना कहीं हमारी गवर्नमेंट आने वाले टाइम में ऑयल पे जो इंपोर्ट कट करने की जो सोच रही है उसका सीधा फायदा हमारे यहाँ की जो सेक्टर है Ethanol Blending से उसको फायदा मिलेगा और वो सेक्टर है इस समय पे sugar. Sugar sector कहीं ना कहीं इसका भरपूर फायदा जो है आने वाले टाइम में उठाता हुआ दिखेगा और वही जो है धीरे-धीरे करके अब दिख भी रहा है सच होते हुए, क्योंकि अभी चार पांच दिन के अंदर जो सबसे ज्यादा जिन stocks के अंदर जो तेजी आई है, जिस सेक्टर के अंदर तेजी आई है, उसमें सबसे बढ़िया परफॉर्म किया है एथन जो sugar sector है उसने। और भी सेक्टर्स हैं, IT भी जो है चला है कहीं ना कहीं, लेकिन एथेनॉल जो sugar sector है वो बेहतर जो है तेजी दिखाता हुआ नजर आया है। पहले देखो आप इस वीडियो की जो है झलक, क्या जो है इस वीडियो में मैंने जो है गाइड किया था और ज्यादा समय पहले की वीडियो नहीं है ये, मैं आपको जो है वीडियो का टाइम भी जो है बता देता हूँ। सेवेंथ मार्च को जो है ये वीडियो मैंने अपलोड की थी और इनमें जो stocks मैंने जो बताए थे वहां से एक तरफा तेजी आप देखेंगे करीब करीब पंद्रह परसेंट से ज्यादा जो है stocks भाग चुके हैं, जो भी स्टॉक मैंने जो है इस वीडियो के अंदर सजेस्ट किए थे।
मार्केट में जिस तरीके से गिरावट का दौर जो है चल रहा है, ऐसे में
देखना बहुत ज़रूरी है कि कौन से सेक्टर में जो है दाव लगाया जाए आगे के लिए और कौन से stocks जो है बेहतर चल सकते हैं। तो ऐसे में जो है चूज़ करना एक बहुत ही ट्रिकी खेल जो है होता है और उससे ही रिलेटेड जो है मैं कुछ stocks जो है लेके आया हूँ। हालांकि एक ही सेक्टर से जो है रिलेटेड ये stocks हैं और क्यों इनमें जो है दाव लगाना चाहिए, क्यों इनमें जो है आगे एक बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिल सकती है और तीनों के तीनों stocks जो है बुलिश ट्रेंड में जो है चल रहे हैं। ज़्यादा गिरावट इनमें देखी नहीं गई है, जबकि मार्केट में आप देखेंगे तो सत्रह हज़ार पाँच सौ आठ सौ से निफ्टी जो है पंद्रह हज़ार आठ सौ के जो है आसपास आ चुका है, करीब दो हज़ार पॉइंट का जो है करेक्शन हो चुका है। इन stocks में आप देखेंगे तो बहुत ही कम जो है गिरावट देखने को मिल रही है। यहाँ से जैसे जैसे नॉर्मल सी जो है आती हुई दिखेगी, ये stocks आने वाले टाइम में आपको जो है बेहद परफॉर्मेंस अच्छी खासी जो है दिखाते हुए नजर आ सकते हैं। तो stocks जो है रिलेटेड हैं sugar sector से। अब sugar sector से stocks को क्यों लेना में फ़ायदा है, क्योंकि इस समय पे आप देखेंगे जिस तरीके से जो गवर्नमेंट टोटल जो है फोकस रखे हुई है एथेनॉल प्रोड्यूसिंग पे, और एथेनॉल प्रोडक्शन जैसे जैसे वो बोल रहे हैं कि 20% तक जो है एथेनॉल जो है ब्लेंडिंग का जो काम जो चल रहा है, आने वाले टाइम में गवर्नमेंट उस पर पूरा और जल्दी से जल्दी जो है फोकस करने की कोशिश करेगी। वैसे जो है कम्प्लीटली जो है फोकस है, क्योंकि जिस तरीके से आप देख सकते हैं कच्चे तेल के जो दाम तेज़ी से जो बढ़ते हुए दिख रहे हैं, कहीं ना कहीं उसका दबाव और तेज़ी से जो है बढ़ता हुआ दिखेगा इंडिया की इकोनॉमी पे, महंगाई जो है बढ़ती हुई दिखेगी। उससे कहीं ना कहीं निजात पाने के लिए अब sugar sector पे जो है पूरा का पूरा दारोमदार है कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा और जल्दी से जल्दी जो है वो प्रोडक्शन को अपने को इंक्रीज करते हुए दिखें, जिससे कि कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कट किया जाए इम्पोर्ट कच्चे तेल का। तो पेट्रोल डीजल के जिस तरीके से दाम जो है बढ़ते हुए दिख रहे हैं और उनसे थोड़ी बहुत निजात जो है आने वाले टाइम में मिल सकती है। तो ऐसे में क्या है कि कुछ ही sugar sector के stocks ऐसे हैं जो बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं। अभी यहाँ पे अगर देखेंगे तो लार्जेस्ट sugar प्रोड्यूसिंग कंट्रीज में इंडिया जो है अभी सेकंड नंबर पे है उन्नीस बीस की रिपोर्ट के हिसाब से, और धीरे धीरे करके मुझे लग रहा है ब्राज़ील को भी जो पछाड़ के बिल्कुल जो है वर्ल्ड नंबर वन हो जाएंगे हम। और इसको अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं एथेनॉल प्रोड्यूसिंग में हम जो है अब मुझे कहीं ना कहीं लग रही है ये इंडस्ट्री जो है जान लगाने में जो है पूरी की पूरी जो है उतारू हो जाएगी। Sugar केन की अगर फसल अगर बढ़िया अगर होती है तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को इसका पूरा फ़ायदा मिलेगा और इस सेक्टर को जो है इसका पूरा फ़ायदा चल रहा है। अगर आपने हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया, stocks पे अपनी वीडियो ऑलरेडी जो है बना रखी है, जहाँ पे हमने डिटेल्ड एनालिसिस कर रखा है। आप हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू उन वीडियोस को जो है देख सकते हैं, एनालिसिस को जो है सुन सकते हैं, और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो है उस
उसका लिंक मिल जाएगा। तो सबसे पहला जो स्टॉक है बलरामपुर चीनी, जिस तरीके से ये अपने प्रोडक्शन को बढ़ाने की जो कोशिश कर रहे हैं, इनकी तरफ से मैनेजमेंट की तरफ से जिस तरीके से जो है अनाउंसमेंट आ रहे हैं एथेनॉल प्रोडक्शन को लेके, कहीं ना कहीं जो है इसको एक अच्छा खासा फायदा आने वाले टाइम में होता हुआ दिखेगा। आप इसमें जो है और तेजी बढ़ती के मंथ थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ तक, थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगा के बड़े आराम से जो है इस स्टॉक में शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, दोनों के लिए मेरे हिसाब से जो है पकड़ना चाहिए। शॉर्ट टर्म का ये नहीं है कि आधे एक महीने के अंदर ही जो है उछाल मार देगा, यानी करीब देखेंगे तो आप तीन चार महीने का तो थोड़ा एक आपको एक हिसाब किताब रखना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरीके से वॉर चल रहा है, किधर की तरफ पलटा लेता हुआ दिखेगा अभी किसी को कुछ नहीं पता पड़ रही है। लेकिन ये स्टॉक कहीं ना कहीं जो है आपको तेजी का माहौल आने वाले टाइम में दिखाता हुआ बिल्कुल नजर आ सकता है। जो है इसने रेड कैंडल को ढक दिया है, तो कहीं ना कहीं एक बुल और शुगर, धामपुर शुगर का आप देखेंगे तो ये स्टॉक भी जिस समय पे देखेंगे तो अपने बुलिश ट्रेंड में चल रहा है। और ये देखो की अगर बात करें तो जो है बिल्कुल और तेजी दिखाता हुआ नजर बुलिश ट्रेंड के अंदर। और नीचे एक जो बेस जो नजर आ रहा है, जो लो इसने जो बनाया है फेब के मंथ में, वो है करीब करीब टू थर्टी।
तो आप इसकी जो है डिटेल्ड वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो के अंदर भी जो है मैं आप उसको जो है उसका लिंक दे दूंगा। इस वीडियो का आप जो है देखें किस तरीके की जो है रिसर्च जो है आपको मिली है इस वाले चैनल पे, हमारे चैनल पे, और आगे अब किस तरीके का फोकस रह सकता है, क्योंकि एक अच्छा खासा तो जंप ले लिया है, अच्छा खासा जो है शूट हो चुके हैं ये स्टॉक, लेकिन आगे फर्दर किस तरीके का मूव जो है देखने को मिल सकता है, चार्ट पैटर्न अब किस तरीके का जो है बोल रहा है इनका, उसके बारे में जो है बात करेंगे, और कौन से स्टॉक चल सकते हैं, क्योंकि ये बात जरूरी देखना बहुत जरूरी है कि आपने कौन से स्टॉक ले रखे हैं इस थीम के ऊपर। ऐसा नहीं है कि सारे के सारे स्टॉक्स भागेंगे, इतना जरूर होता है कि कोई सेक्टर अगर बहुत तेजी में होता है या वो बहुत ही जो है अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा होता है, तो उस समय पे आप देखेंगे तो small cap, mid cap, large cap, penny stock सारे के सारे कहीं ना कहीं जो है भागते हुए नजर आते हैं। लेकिन उनमें से कुछ ही क्वालिटी स्टॉक्स ऐसे होते हैं जो कहीं ना कहीं अगर कोई नेगेटिव इंपैक्ट आता है तो वो कहीं ना कहीं जो है बच पाते हैं उस जो है नेगेटिव इंपैक्ट से, और ज्यादा जो है उनमें फॉल नहीं आता है। तो वही चीज जो है मैं आपको जो है बताने जा रहा हूं। और उससे पहले अगर आपको कोई भी आपका अगर पोर्टफोलियो अगर बना हुआ है, अगर आप जो है उसको चेक कराना चाहते हैं और तो उसका बहुत ही अच्छा खासा इस समय पे हमने जो है बम्पर डिस्काउंट जो है दे रखा है, तो आप जो है हमसे अपना पोर्टफोलियो चेकअप करा सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से जो है आपको पोर्टफोलियो आपका जो है चेक होके जो है मिलेगा। उसमें आपको जो है क्या सेल करना चाहिए, क्या आपको जो है बाई करना चाहिए और क्या जो है आपको होल्ड करना चाहिए, वो चीज़ें जो है आपको मिलेंगी। उसमें पूरा का पूरा एक एक्सेल सीट फॉर्मेट जो है आपको मिलेगा, उसमें सारे के सारे सजेशंस जो है हमारी तरफ से होंगे।
आप आफ्टर डेट हमें जो है कॉल भी करके जो है पता कर सकते हैं कि हमने जो है आपको ये सजेशंस क्यों दिए हैं, उसके पीछे जो है आपको एक स्ट्रॉन्ग नोट भी मिलेगा। स्टॉक पोर्टफोलियो के लिए भी जो है आप हमसे सजेशन ले सकते हैं, म्यूचुअल फंड के लिए भी जो आप हमसे सजेशन ले सकते हैं। अगर आपको लेटेस्ट पोर्टफोलियो अगर बनवाना है, अपना बिल्कुल फ्रेश पोर्टफोलियो बनवाना है, तो उसके लिए जो है आप हमसे गाइडेंस ले सकते हैं। जस्ट nine thousand nine hundred ninety nine rupees में जो है आपको एक स्मार्ट पोर्टफोलियो हम जो है आपको बना के देंगे। हमारे जो stocks होंगे वो हम जो है आपको सजेशन उसमें देंगे। आप हमारा मेंबरशिप प्रोग्राम भी जो है ले सकते हैं two ninety nine rupees per month में, जो हमारा शॉर्ट टर्म के लिए जो है रहता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो Ethanol Blending से रिलेटेड, Ethanol Blending से जो जुड़े हुए जो स्टॉक हैं उनमें अभी ये तेजी का दौर शुरू ही हुआ है मेरे हिसाब से। फिलहाल मार्केट ने जस्ट अभी ये ट्रेलर दिखाया है, अभी ये पिक्चर पूरी की पूरी जो है बाकी है और इस पे पूरा का पूरा जो है दारोमदार रहेगा। 2022 2023 कहीं ना कहीं ये दो साल Ethanol Blending प्रोग्राम के लिए बहुत ही अच्छी जाती हुई दिख सकती हैं। तो कम से कम दो साल के लिए तो sugar stocks में जो है आप भरपूर तेजी यहां से देख सकते हैं और एक अच्छा खासा आप जो है इजाफा देख पाएंगे यहां से। लेकिन कौन से stocks ऐसे होंगे जो बेहतर परफॉर्म करते हुए नजर आएंगे, उन क्वालिटी stocks पे जो है आपको अपना वेटेज जो है लगानी चाहिए, उन पे जो है आपको स्टेक लेनी चाहिए। अब नीचे वाले अगर आपने गायत्री Sugar जैसे अगर स्टॉक ले रखे हैं या रीगा Sugar या रेवल रावलगांव Sugar या इस तरीके के अगर आपने stocks ले रखे हैं तो उनका तो मैं कोई ज़्यादा आपको खास कहूंगा नहीं। लेकिन अगर आप क्वालिटी stocks अगर आप लेते हैं, मिड कैप stocks अगर आप लें इसमें से, और अपसाइड वाले अगर टॉप टेन जो ऊपर वाले अगर टॉप टेन की अगर बात करें, मार्केट कैप से आप जो है लगा के चलें, अपसाइड के अगर ये टॉप टेन stocks में से अगर आपके पास में कोई भी स्टॉक अगर है, और कोई भी स्टॉक का मतलब मैं आपको जो है इसमें से भी बता दूं कि इसमें से कुछ ही जो है छटे हुए स्टॉक जो है बढ़िया परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं, और उनमें ही जो है कौन-कौन से बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं वो मैं आपके सामने जो है रखता हूं इस बार। तो चलिए बात करते हैं। तो पहले तो बात करेंगे धामपुर Sugar की, जिस तरीके से इसने जो है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो परफॉर्मेंस जो दिखाई है अभी पिछले कुछ एक हफ्ते के अंदर ही, उसकी बात जो है कर लेते हैं। देख सकते हैं आप स्टॉक जो है, ये स्टॉक आप यहाँ पे मैं आपके सामने जो है डे बाई डे का अगर रखूं, सेवेंथ मार्च को मैंने जब ये वीडियो जब बनाई थी तब ये स्टॉक करीब करीब आप देखेंगे चार सौ रुपये के आसपास जो है ट्रेड कर रहा था। वहां से अपसाइड एक तरफा जो है बनती हुई दिखी है। अभी इसमें और अपसाइड बाकी है जो आप आने वाले टाइम में इसमें बनते हुए देखेंगे, क्योंकि ये वाला आप जो चार्ट पॉट, ये वाला जो चार्ट पैटर्न जो बना है, ये वाली जो कैंडल मार्च की कैंडल जो ये बनती हुई दिख रही है, ये कंटिन्यूएशन में और भी ऊपर जो है जाती हुई दिखेगी। तो मेरे हिसाब से जो है अगर आपको इसमें फॉल मिल जाए बहुत ही बढ़िया है, पकड़ने लायक रहेगा।
अगर फॉल नहीं मिलता है तो थोड़ा-थोड़ा करके जो है आप सिप के थ्रू जो है आप इसमें अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आने वाले 3-4 महीने के अंदर अंदर आप जो है अच्छा खासा इसमें जो इन्वेस्टमेंट करेंगे, कहीं ना कहीं जो है उसका फायदा आपको आने वाले टाइम में मिलेगा, क्योंकि इनके आगे जिस तरीके से अपने प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं और जिस तरीके से एथेनॉल पे जो फोकस ये कर रही हैं, गवर्नमेंट जो डबल इंसेंटिव जो दे रही है, उसका फायदा इनको जो है भरपूर मात्रा में मिलता हुआ दिखेगा। तो मेरे हिसाब से जो है धामपुर शुगर को जो है आप ले सकते हो। बलरामपुर चीनी का भी अगर चार्ट पैटर्न देखा जाए, बिल्कुल बेहतरीन चार्ट पैटर्न इसका भी जो है बना हुआ है। इस समय पे आप देखेंगे ये वाली जो कैंडल इसकी जो बनी हुई है, शानदार कैन-, शानदार कैंडल जो है बनती हुई दिख रही है मार्च महीने की। और त्रिवेणी इंजीनियरिंग, ये तीन स्टॉक, ये तीन स्टॉक आगे जो है आपको और भी अच्छी खासी तेजी आपको जो है इन stocks के अंदर जो है मिलती हुई दिखेगी। आपको करना क्या है, टोटली पैसा अभी नहीं इन्वेस्ट करना है, क्योंकि आप देखेंगे अभी जो है ये अपने लाइफ टाइम हाई के आसपास है। थोड़ा-थोड़ा पैसा करके जो है इन्वेस्ट करें, जैसे जैसे इनके अंदर जो है मूव बनता हुआ नजर आए आप जो है उसको एवरेज करते चले जाएं, वो ज़्यादा अच्छा रहता है। एक्चुअली होता क्या है कि सारा का सारा पैसा जो है ऊपर बल्क में जो है आपने डाल दिया, 15-20% दिन जो है स्टॉक नहीं चला, वो वहां से जो है करेक्ट होकर 5% नीचे आ गया, सारा का सारा बिलीव जो है खत्म हो जाता है, कन्विक्शन सारा का सारा जो है ब्रेक हो जाता है, स्टॉक को आप वहीं बेच देते हो, स्टॉक वहीं से जो है दोबारा से रैली करना अपना जो है ऊपर की रैली स्टार्ट कर देता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कुछ और भी स्टॉक्स जो sugar sector के अंदर जो है मौजूद हैं, जैसे कि आप ई I D Parry देख सकते हो, इसमें इतना अच्छा मूवमेंट नहीं आया है जितना अच्छा मूवमेंट बलरामपुर, धामपुर और त्रिवेणी के अंदर आया है। अब कुछ stocks और पकड़ लेते हैं, तो मैं आपको इसलिए जो है ये stocks के चार्ट दिखा रहा हूं कि कुछ ही stocks के चार्ट में देखेंगे तो तेजी जो है देखने को मिली है, उनके 52 वीक्स हाई जो है ब्रेक हुए हैं कुछ ही stocks में जो है आप देखें, और जो सबसे पहले निकले हैं उनमें और भी तेजी ज्यादा बनती हुई दिखने के पूरे चांसेस जो है हैं, और आपको जो है ऐसा देखने को मिलेगा आने वाले टाइम के अंदर। तो यहाँ पे जो है डालमिया शुगर की और बात कर लेते हैं। डालमिया शुगर का भी आप एक बार देख लीजिए किस तरीके का जो है इसका चार्ट पैटर्न बना हुआ है, ये देख सकते हैं आप। ये स्टॉक भी जो है एक अच्छा खासा निकलता हुआ दिखे है, लेकिन उतना रिवाइवल अच्छा खासा नहीं आया है जितना रिवाइवल जो है आप देखेंगे उन stocks के अंदर आया है। तो यहाँ पे आपको स्टॉक जो है एक बेहतर चूज करने जो है आने चाहिए कि कौन से स्टॉक जो है बेहतर परफॉर्म करते हुए दिख सकते हैं, उनमें जो है आप बैट लगाएं। मेरे हिसाब से ये तीन stocks तो बेहतर काम करते हुए नजर आएंगे। अगर आपने कोई और भी स्टॉक ले रखा है sugar sector से तो उस पर भी जो है आप बने रह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपना स्टॉप लॉस जो है उसमें मेंटेन करके रखें, और कहीं ना कहीं अगर वो स्टॉक बढ़िया परफॉर्म नहीं कर सकता है तो आप इनमें से भी कोई भी स्टॉक जो है चूज कर सकते हैं मेरे थ्रू जो सजेस्ट किए गए हैं।
अपना एनालिसिस लेकिन जरूर कर लें, क्योंकि कन्विक्शन जरूर आएगा जब ही आएगा जब आपका एनालिसिस खुद का भी होगा। क्योंकि ये जस्ट मैंने आपको एजुकेशनल पर्पस के लिए जो है ये वीडियो बनाई है। आप इसमें देखें किस तरीके से जो है स्टॉक्स अपनी रैली जो है दिखा रहे हैं, बाद में यही स्टॉक्स छूट जाएंगे और यही स्टॉक आगे जाके आप देखेंगे सौ परसेंट, दो सौ परसेंट, तीन सौ परसेंट पे जो है जाके खड़े हो जाएंगे आने वाले टाइम के अंदर। अगर आप दो तीन चार साल का अगर आप एक व्यू लेके रखेंगे तो फिर आपको लगेगा कि आपने नीचे नहीं लिया, और जहां से शुरुआत हुई थी वहीं से अगर आप नहीं पकड़ पाए और फिर ऊपर अगर स्टॉक जब चला जाता है तो फिर तो बिल्कुल ही पकड़ने की जो है इच्छा नहीं करती है। ये थीम आने वाले टाइम में एक अच्छा खासा काम बिल्कुल कर सकती है, तो इस पे जो है आपको फोकस रखना चाहिए। थोड़ा लॉन्ग टर्म का व्यू आप इस पे लेके चलें। शॉर्ट टर्म में मुनाफा बन जाए तो बहुत ही बढ़िया है, फिर तो आप निकल के जो है बाहर भी खड़े हो जाएं कि शॉर्ट टर्म में अगर बढ़िया मुनाफा बन जाए। अदरवाइज थोड़ा लॉन्ग टर्म का एक व्यू अगर आप लेके चलेंगे, इसमें बेहतर परफॉर्मेंस आपको इस सेक्टर से आती हुई दिखेगी। अपना भी एनालिसिस लेकिन एक बार जरूर कर लें, मैं आपको जो है दोबारा से कह रहा हूं, उसके बाद ही जो है स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। Thank you for watching this video.